तुम लोग को आज एक सिंपल कहानी का मद्धम से शिखाएंगे यह तुम क्या बन सकते हो You all are potentially divine यानि कि तुमारा अंदर हर शक्ती भरा हुआ है एक बार एक मेले में गुबबरा विक्री करने वाला एक बेलून विक्री करने वाला बेलून विक्री करने वाला था उसमें भीर में एक छोटा बच्चा आके पूछा गुबबरा बेजने वाला को यह अंकल अंकल यह तो लाल वेलून असमन में उड़ रहा है पीला वेलून असमन में उड़ रहा है स्काइब्लू रंका वेलून भी असमन में उड़ रहा है क्या अंकल काला बेलुन भी असमन में उड़ेगा क्या तो उस्थें दुकान बला का पास भीर लगा था बहुत जदा फिर तो दुकान बला ओ बेजने बला गुबबरा बेजने बला बोला बेटा थोड़ा रूख अभी थोड़ा भीर खतम हो जाएगा तुमको समझाएंगे उसके बाद धिरे-दिरे सब अच्चा का पेड खता ए बैलुन चाहिए ओ बिक्रीजभ हो रहा था जब भीर का म हुआ था एध़ा फ्केड़ा खता फिर बोला अंकल लाल बेलुन ऑज़ा असमान में में उड़ right? पिला बेलून भी आसमन में उड़ रहा है क्या काला बेलून भी आसमन में उड़ेगा क्या तो बड़ा बेचने वाला थोड़ा पहले से समझ लिया था ये तो बहुत इंपोर्टेंट कोस्चे नहीं बहुत गहरा है कोस्चे नहीं प्रस्ण है तो बेलून बाला बोला देखो जो बेलून आसमन में उड़ रहा है ना इसका बहारी रंग का चलते नहीं लाल हो पिला हो काला हो कोई भी बेलून आसमन में उड़ेगा अगर उसका अंदर जो गैस भरा हुआ है गैस अगर सक्रिय है एक्टिव है काम कर रहा है गैस तो आसमन में उड़ेगा बेलून का बहा तो छोटा बच्चा तब समझ जा किया कि अगर कोई भी इनसान अगर बड़ा होना चाता है तो उनका अंदर इश्यर ने जनम का साथ साथ प्रोटेंशियली डिवाइन यानि कि दिबबग गैन भर के दिये हैं आप कुछ भी कर सकता है आपका रंग कला हो या गुरा हो आप देगने कैसे हो उससे कोई मदलम नहीं आप शब का अंदर एक चीज भरा हुआ है गुन भरा हुआ है बाहरी हिस्सा लाल हो या पिला हो उपर में चड़ोगे अगर आपका ओ एक्टिविटीज आपका गुन अग बेजने वाला को ये पूछने का जूरत नहीं गुबबरा बेजने वाला अगर भगबान है तो भगबान ओही आपको इसारा करेगा इस्षर गौड आपको ओही इसारा करेंगे कि आप उन सकते हो आप आगे बाड़ो पहले पोजिटिव ऑनेस्ट और आपका साथ जो पोट